Hello everyone once again आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ pocket novel की एक स्टोरी रिव्यू जिसका नाम है Ishq ek Deewangi एंड इसकी ऑथर हैं आरजे खुशबू एंड इस स्टोरी का टाइटल है। ये कहानी है दो प्यार करने वालों की जो सिर्फ एक दूसरे के लिए बने हैं, लेकिन अचानक एक 22 साल की लड़की किसी से बचकर तेज़ी से भागे जा रही थी। वह बहुत डरी हुई सी लग रही थी, उसके चेहरे पर डर से पीला पड़ चुका था। आखिर कौन कर रहा था उसका पीछा? क्या उसे बचा पाएगा इस कहानी का हीरो? और किस तरह होगी इस कहानी में प्यार की शुरुआत? इस स्टोरी का ये टाइटल है। इस स्टोरी में जो इसका टाइटल है, इस इस, इस नोवेल में मुझे पहले तो कोई इश्क वाली फीलिंग नहीं आई। आ, मतलब Ishq ek Deewangi इसका टाइटल है, लेकिन इश्क वाली अभी मुझे कोई फीलिंग नहीं आई। आगे जाके हो सकता है आई। आई I think सिर्फ मुझे ज़बरदस्ती एंड pagalpan नज़र आया इस स्टोरी में। अब बात करें स्टोरी की तो इस स्टोरी में तृष्णा जो हमारी हीरोइन है वो एक सीधी सादी लड़की है जो विराट का जुनून, नफ़रत, pagalpan बन चुकी है। एंड विराट सिर्फ तृष्णा को दर्द के अलावा कुछ नहीं देता। जो आ, जो शुरुआत के एपिसोड हैं ना, जो पहले एपिसोड हैं, उनमें तो कुछ ज़्यादा ही आ, मतलब इमोशनल सीन्स हैं उस उसमें। जैसे तृष्णा है वो विराट से भाग रही होती है एंड वो उसे पकड़ लेता है, बार बार तीन चार बार भागने की कोशिश कर चुकी होती है, वो उसे कैद करके रखता है, तो बंदी क्या कर सकती है। अब मुझे विराट विलन से तो कम नहीं लगा एंड मुझे ऐसा लगता है कि यही हीरो हो एंड इसका कोई पास्ट हो। अब अब बात करें पहले की लाइफ के बारे में भी अभी कुछ नहीं बताया गया है एंड मैंने अभी इस स्टोरी के मिस्टीरियस टाइप है, आ, मतलब अभी मैंने इस स्टोरी के अभी साठ एपिसोड पढ़ चुकी हूँ। अभी इस स्टोरी में सिर्फ मतलब कैद करना लड़, किसी लड़की को एंड उसे टॉर्चर करना, यही सब दिखाया गया है साठ एपिसोड में ही। तो मैं उस हिसाब से आपको रिव्यू दे रही हूँ क्योंकि मैंने अभी सिर्फ सिक्सटी एपिसोड ही पढ़े हैं। बाकी स्टोरी ठीक है, आप पढ़ सकते हैं, लेकिन इस स्टोरी में आपको सिर्फ टॉर्चर ही देखने को मिलेगा। कुछ एपिसोड तक तो उसके बाद मतलब हो सकता है बदल मतलब बदले एंड कृष्णा जो तृष्णा है के बीच कुछ राज हों जो वो छिपा रही है। मेरे हिसाब से मैंने ये साठ एपिसोड पढ़े हैं, इसमें मुझे ऐसा लगा कि जो तृष्णा है वो कुछ छुपा रही है एंड जो भी है एंड मतलब ये लोग पहले कभी कपल थे, मतलब इनकी भी कोई खूबसूरत मोहब्बत थी, लेकिन अभी तो इनमें सिर्फ नफ़रत है एंड ये एक दू मतलब मतलब हमारे जो विराट हैं वो तो तृष्णा से बहुत ज़्यादा नफ़रत करते हैं। अब इस नफ़रत का कारण क्या है वो तो आप इस स्टोरी को पढ़ेंगे तब आपको पता चलेगा। एंड विराट का सिर्फ गुस्सा वाला कैरेक्टर दिखाया गया है, मतलब मे बी मुझे लगता नहीं है इसमें कोई दूसरा हीरो आए एंड अब देखना यह है कि एंड इसके गुस्से का कारण क्या है। आप स्टोरी पढ़िए, आप मुझे भी बताइए कि आ, ए, मतलब इस स्टोरी में जो विराट इतना गुस्सा करता है एंड नेगेटिव ही नेगेटिव है, तो इसका कारण क्या है। ये स्टोरी पढ़ूंगी, मतलब मैं कंटिन्यू पढ़ूंगी। अभी मैंने सिर्फ साठ एपिसोड पढ़े हैं एंड क्योंकि मुझे जानना है कि इसका पास्ट क्या है विराट का एंड तृष्णा का, कैसे तृष्णा एंड विराट की यह मतलब को कैद में आ गई है एंड वो तीन बार भागने की कोशिश भी कर चुकी है बट कामयाब नहीं रही। जिन लोगों मतलब जिन लोगों को स्टोरीज़ में, नॉवेल्स में दीवानगी, pagalpan, मिस्ट्री मिस्ट्री mafiya वाला सीन भी है, मेन फोकस इन दोनों पर ही किया गया है, हमारे विराट एंड तृष्णा पर। साइड कैरेक्टर इतने ज़्यादा नहीं दिखाए गए हैं। मुझे स्टोरी मिस्ट्री टाइप लगी, मुझे इसका पास्ट जानना है, तो आप मे बी इस स्टोरी को पढ़ मतलब आ, मैं तो इस स्टोरी को आगे कंटिन्यू करूंगी ही एंड आप भी इस स्टोरी को पढ़ सकते हैं। इस स्टोरी के 164 एपिसोड हो चुके हैं एंड ये स्टोरी पूरी तरह कंप्लीट हो चुकी है, इसका दी एंड हो चुका है। अब मुझे ये जानने की उत्सुकता है कि इस स्टोरी में क्या क्या हुआ है, तो अगर आपने ये स्टोरी पढ़ी है तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि इस स्टोरी में क्या क्या है। एंड तो आप इस स्टोरी को पढ़ सकते हैं, जिनने नहीं पढ़ा है वो ये स्टोरी पूरी हो चुकी है तो आप इस स्टोरी को पढ़ सकते हैं। वैसे स्टोरी में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, बट यही है जो लोग काफ़ी इमोशनल हैं वो ना ही पढ़ें, क्योंकि इस स्टोरी में एक लड़की है वो मतलब थोड़ी वीक बताई गई है एंड जो हमारे विराट हैं उनकी मतलब हैवानियत टाइप एंड गुस्सा, ज़बरदस्ती, ये यही दिखाया गया है। मे बी जाके अभी मैंने सिर्फ साठ एपिसोड ही पढ़े हैं तो मे बी कि आगे जाके इनका रोमांस भी देखने को मिले एंड इनके पास्ट भी मुझे पता चले कि इनके पास्ट में क्या प्रॉब्लम है। And thank you for watching and subscribe कीजिए मेरे चैनल को एंड लाइक कीजिए मेरी वीडियो को।